नाम वाप्ची के बाद विधान सभा चुनाओ 2023 के लिए तस्वीर साफ हो गई है। गुरुवार को नाम वाप्ची के आखरे दिन कॉंग्रेस भाजपा के बागियों के साथ कई निर्दलियों ने भी नामंकन पत्र वापस ले लिए। सबसे ज़ादा तीन-तीन उमीद्वार उत्तरमद्य और पश्यम विधान सभाशीत के रहे जिन्होंने निर्वाचन कारेले पहुचकर नाम वापस ले लिया। नाम वापस नहीं लिया। पातन से शिवम पलहा, एडवोकेट शाम सुंदर यादव। वरिष्ट नेताओं के सुबह से फोन आ रहे हैं, बात कर रहे हैं। राजिस पटेल जी सुबह से हैं हमारे साथ, यहिलने नहीं दे रहे हैं। तो चुके मैं पार्टी की बहुत वरिष्ट नेता भी हूं। और एक गुस्सा तो थी और गुस्सा है अभी पार्टी के हिद में। खासकर राजिस पटेल के पक्षमें हमने फार्म को बिड़ा किया है। ओसलिया जी हमारी बरिष्ट नेता है। हम लोग जब नेतागिरी करना शुरू किये हैं तब तक यह विधायक बन चुकी थी। तो इनका दाबा था सिहुरा विधान सभा से और बढ़िया दाबा था। बरिष्ट नेता हैं। सारी चीज़ें अच्छी होती हैं। पनागर से विधायक थी। हमारे पनागर में मने कौसेला जी के समाज के बोटर भी बहुत हैं। इससे तुरुप से कांग्रेस को इससे बहुत नुक्सान होता। लेकिन कांग्रेस के हमारे सभी बरिष्ट नेताओं के समझाने पर और कांग्रेस के लिए चुकि कांगरेस इनके खून में रची बसी है, कांगरेस को हमेशा बढ़ाने की बात मैडम करती आई हैं, इसलिए हमारे बातों को ध्यान में रखते हुए कांगरेस के बरिश्च नेताओं की सहमती से मैडम ने आज पनागर बिधान्सवा में सबसे पहले पनागर बिधान्स दबा कि सभी कांग्रेस के कार करता हूं की ओर से मैं मैडम को धनवाद ग्यापित करता हूं साथ ही साथ हमने रिक्वेस्ट की कि मैडम जब पनागर से वापिस आपने कर लिया है तो सिहोरा से ही वापिस करिए हमारी चोटी बेन एक ठाकुर जी वहां चुनाओ लड़ रहे है हैं और आप चुकि कांग्रेस की लीडर है हमारी लीडर है हमारी आप विधायक थी हैं तो निशितित्रपू से कांग्रेस के लिए जो फायदा आप दिला सकते हैं दिला ये मैडम ने साथ सुईकार किया और सिहोरा विधान साब ऐसे भी इन्होंने अपना जो है आज और पनागा दोनों विधान साबाओं की तरब से धन्नबाद